आज के प्रेस वार्ता में उपस्थित हमारे 36 गड़ सरकार के उप मुख मंत्री ग्रिह और पंचायत्यों अच्छावू माइट लगेगे कि प्राइप्ट्नुद्ध करवान कर दो कि अग्छाय , प्रिव्र्ण कि अडिवला री ग्रुर्ण तुम के लागे अग्छाइप्थ आपक खरश Simply अग्म आज के प्रेश वार्ता में उपस्तित, हमारी सरकार के उपमुख मंत्री, ग्री मंत्री और पंचायत्यों ग्रावणी विकास मंत्री स्री विजय सर्माजी, हमारे दूर्व के विधायक सरी गजय रियादो जी, हमारे पंचायत्यों ग्रावणी विकास मंत्री स्रीवंती निहारिका बारिक जी, और आप सभी प्रेश के मित्रगाण, आप सभी का आजकी स्वागता में स्वागत हैं, और आज 36 गड़ के लिए बड़ा ही खुशी का विशे हैं, और इस खुशी को आप लोगों के माध्यम से हम लोग पूरे प्रदेश के लोगों तक और विशेश कर, जो पिछले पांच साल कॉंग्रेस पार्टी की सरकार में पड़ान मंत्री आवास से बंचित हो गए थे, उन तक मुँचाना चाहते हैं, और इसी निमित आज आप लोगों को यहां पर बुलाए हैं, सबको मालूम है कि पिछले पांच साल जब चत्तिजगर में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी, सरी भूपेस बगेर उसके मुख्या थे, तो प्रधान मंत्री आवास योधना जो गरिबों के लिए बहुत ही कल्यांत कारी योधना है, उनके सिर्व में चट देने का योधना है, जिसमें 18 लाग लोग बंचित हो गए थे, तातकालीन सरकार राज्यांस जो 40% का रखता है, वो इसलिए जमान नहीं की की योधना में प्रधान मंत्री सब्द जुड़ा था, और कहीं न कहीं इसका सिड़े भारती जन्ता पार्टी की सरकार को और ननेंद मोदी जी को चला जाता, इसलिए 18 लाग गरीब लोगों का हग जीना गया, और सबको मालूम है कि 2023 के विधान सभा चुनाओ परचार के दौरान, हमारे देश के सबस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी 36 जन्ता से वादा किये थे, कि इस बार भारती जन्ता पार्टी की सरकार बनेगी, तो जो भी मुख्यमंत्री होगा, वो मुख्यमंत्री सबसे पहला काम 18 लाग गरीबों का आवाज सुख्रित करने का करेगा, यह हमारे आदने परधान मंत्री जी ने चत्जिगर की जन्ता से वादा किया था, मोदी की गारंटी में भी यह है, और मुझे बताते हैं वे खुसी हो रही है कि 13 दिसंबर 2023 को हमारी सरकार सपत ली और 14 दिसंबर 2023 को पहला के मिनिट में ही हमारी सरकार ने 18 लाग परधान मंत्री आवास की सुख्रिती दे दी और जो 40 परसेंट रासी राजजान सोता है उसकी ग्रोस्था हमारी सरकार ने कर लेकिन यह आवास बनने में देरी इसलिए हुई कि उस मित्यवर्स में जो केंद्रांस 36 गड़का था तो कि प्रदेश की सरकार राज्यांस जमा नहीं कि थी इसलिए भारत सरकार ने उस प्रैसे को दूसरे राजवें आबंडित कर दिया था लेकिन जब नया मित्यवर्स आ दोहजार चोबीस और बच्चिस का तो कल ही है हमारे 36 गड़के लिए कुल कि कूल कि आट लाग शालीस हजार नौसो एक तिस प्रदानमंति आवास की स्विकृति भारत सरकार से मिली है और इसके लिए पूरे 36 गड़के तरफ से 36 गड़के तीन करोड़ जनता के तरफ से और विशेश कर प्रदानमंति आवास से जो लाभानित होंगे सब के तरफ से हमारे देश के असवस्वी प्रदानमंत्री से नरेद मोदी जी को बहुत बहुत उनको धनवाद करते हैं उनको साधुवाद करते हैं उन्होंने हमारे 36 गड़को को आठ लाग 46,931 प्रदानमंति आवास की शुकृति दी है और हम लोगों ने 18 लाग प्रदानमंति आवास की बात की है तो इसमें आठ लाग 46,931 की शुकृति तो बिली है और इसमें कि अ कि एसी सी सी तो हजार गार में से छेडा पूंची की की अ कि एसी सी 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 तो हजार गार जीस सुची के लोग पिछले पांस साल में बंचित हो गए थे और शिर्फ शतिस गण में बंचित हो गए थे बाकि सभी प्रतेसों में साल में बंचित हो गए थे लेकिन यहां की सरकार की निश्कृता के कारण या वनलब रही करवाने के कारण बंचित हो गए थे तो आज जो हम लोगों को आट लग शालिस हजार नोसो एकटीस प्रधानमंती आवास की सुकृत्ति मिली है उसमें से 6,99,331 प्रधानमंती आवास यह दो हजार स्थी सिचे 2,011 वाली सुच्ची में से हैं और बागी एक लाग 47,600 यह जो आवास प्लस वाले हैं आवास प्लस जिस प्रधेश ले स्थी सिचे 2,011 की सुची वालों को प्रधानमंती आवास का निर्माट करवा दिया उनके हां आवास प्लस भी शुरू हुआ तो हमारे हां तो स्थी सिचे 2,011 के लोगी लाब नहीं ले पाए थे तो आवास प्लस का तो प्रस्न ही नहीं उरता था लेकिन आज एक साथ एसी सिचे 2,011 का 6,99,331 और उसके साथी साथ एक लाब 47,600 ये आवास प्लस वाले हैं जिनकी भी शुरूर्गिती 36 गड़ को मिली है और बाकी पीएम जन्मन योजना जो बीवी टीजी लोगों के लिए है विशेस विच्छनों सुर्थित जनजाती के लोग जो राजपसी के दत्तक पुद्र कही जाते हैं इसे कोरवा विरहोर अबूज माडिया पंडो वैगा इनके लिए जो पीएम जन्मन योजना हमारे प्रधानमंत्री की चला रहे हैं उसमें 24,64 ये प्रधानमंत्री आवास बन रहा है बहुत पूर्ण भी हो चुके और आप लोग को इभी हम बताना चाहेंगे कि पिछली कॉंग्रिस की सरकार ने जब विधान सभा का चुनाव आया तो एक प्रधानमंत्री आवास योजना का सुर्वात गिया था जिसमें 47,90 लोगों के शुक्रिती दी थी उन्होंने और एक किस्ट भी जारी किया था 25,000 क हम लोग कोई बहत भाली करते हुए उनको भी अपने आवास योजना में सामिल कर लिये हैं और दूसरी किस्ट जारी कर दिये हैं और दूसरी किस्ट भी उसमें जारी कर रहे हैं तो यह उदारता हमारी 46,000 की सरकार ने इन 47,090 लोगों के उपर में भी किया है और पिछले ज 29,99,000 प्रधानमंतिय आवास का निर्माड जो कई अधूरी थे उसको भी पूर्ण कराने का काम छत्तिगर की सरकार ने किया है इस तरह से कूल मिलाके हम लोग आने वाले समय में जो 18,00 प्रधानमंतिय आवास की बात कही थी वो 18,00 आवास गरिभों को हमारी सरकार देने के के लिए बचनबद्ध है और जो हमारे नियत नेलानार योजना के अंतर के जो जिले हैं बस्तर, सुपमा, दंतेवाडा, विजापूर, नारायनपूर और जो काकेर का कुछेरिया है जो नक्सल पर भावित छेतर हैं उनके लिए नियत नेलानार योजना अलग से सुरू किये हैं, आपका अच्छागा योजना सुरू किये हैं मानने शिरी शिवराज सिंग चवहांदी जो फंचायतों ग्रामिर विकास मंत्री भारत सरकार में उनसे निवेदन किये थे कि उनके लिए अलग से प्रधानमंती आवास आप दीजिए और अभी हमारे देश के सबस्वी ग्रिमंत्री जी अमिल साथ जी आये थे उनसे भी आग करता है कि उसके लिए भी दस अजार से उपर प्रधानमंती आवास हमारे नियर देनेलानार के जो मलब जो बिवित हैं नक्सलवात से वात्म समर्पन कर रहे हैं ऐसे लोगों के लिए भी हम लोग प्रधानमंती आवास बनाने में मलब सच्छम होंगी कि देखें वहां के रहवासियों के लिए यह ही है जो इसी सीची 2011 की सुची में है या आवास पलस में इनका नाम है वो तो हई है उजहतरों से बंचित नहीं है लेकिन यह जो निया दिनलानार के हम लोग बात कर रहे हैं यह जो नक्सलवात से जो प्रीडीज हम के लिए अलग से हैं